हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। और इस क्लास में हम utet October 2024 के लिए पेपर 2 सामाजिक विज्ञान से NCERT filter series की क्लास नंबर 5 करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आपने इससे पहले वाली क्लासें नहीं देखी है तो उन क्लासों को भी जरूर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों क्लास को। इस क्लास में दोस्तों हम कक्षा 6 भूगोल पार्ट 5 पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल से ये क्लास करने वाले हैं। तो दोस्तों क्लास को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे sarthi coaching centre में पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और साथ में दोस्तों इस क्लास के अंत में एक कमेंट जरूर करें कि आपको हमारी क्लास कैसी लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं। पृथ्वी की सतह ऐसी है जिसमें पर्यावरण के तीन महत्वपूर्ण घटक आपस में मिलते हैं तथा एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। तो चलिए आइए समझते हैं दोस्तों कि पृथ्वी के तीन प्रमुख घटक कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें कि पृथ्वी के तीन प्रमुख घटक कौन-कौन से हैं तो भूमंडल, वायुमंडल और जलमंडल, ये तीन पृथ्वी के प्रमुख घटक हैं। और जहां पर दोस्तों ये तीनों एक दूसरे से मिलते हैं उसे ही दोस्तों क्या कहते हैं, जैवमंडल कहते हैं। ठीक है, तो आइए समझते हैं दोस्तों भूमंडल कि भूमंडल किसे कहते हैं और इससे किस-किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। ठीक, पृथ्वी के ठोस भाग को भूमंडल कहा जाता है। यह पर्पट्टी की चट्टानों तथा मिट्टी की पतली परतों का बना होता है। तो दोस्तों जो भूमंडल है, भूमंडल का निर्माण किससे होता है? तो दोस्तों भूपर्पट्टी की चट्टानों तथा मिट्टी की पतली परतों से भूमंडल का निर्माण होता है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। पृथ्वी की सतह को दो भागों में बांटा जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो पृथ्वी की सतह है उसको कितने भागों में बांटा जा सकता है दोस्तों? तो दो प्रमुख भागों में बांटा जा सकता है। ठीक, आइए समझते हैं कि ये दो भाग कौन-कौन से हैं। पहला है दोस्तों बड़े स्थलीय भूभागों को महाद्वीप के नाम से जाना जाता है और अगला है बड़े जलाशयों को महासागरीय बेसिन के नाम से जाना जाता है। तो आइए समझते हैं दोस्तों कि पृथ्वी की सतह को दो कौन-कौन से भागों में बांटा जा सकता है। पहला हो जाएगा दोस्तों स्थलीय और दूसरा हो जाएगा दोस्तों जलाशय। ठीक, इन दो भागों में दोस्तों पृथ्वी की सतह को बांटा जा सकता है। अगर दोस्तों हम स्थलीय भूभाग की बात करें तो इसमें हमारे महाद्वीप आ जाएंगे और दोस्तों अगर हम जलाशय भागों की बात करेंगे तो दोस्तों इसमें महासागर आ जाएंगे। ठीक है, तो दोस्तों अगर हम बात करें कि हमारे संसार में या विश्व में कितने महाद्वीप हैं तो दोस्तों 7 महाद्वीप है। ठीक, और अगर हम बात करते हैं महासागरों की तो दोस्तों पूरे विश्व में, पूरे संसार में कितने महासागर हैं दोस्तों? 5 महासागर हैं। ठीक है, अब समझते हैं कि इनसे किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों हर बार के utet एग्जाम में लगभग महासागर और महाद्वीपों से एक ना एक प्रश्न बनता ही बनता है। दोस्तों आइए समझते हैं कि महाद्वीपों से किस प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले प्रश्न पूछा जा सकता है कि महाद्वीपों की संख्या कितनी है। तो दोस्तों अगर हम बात करते हैं महाद्वीपों की संख्या कितनी है तो 7 है।
ठीक, और अगला प्रश्न क्या पूछा जा सकता है? अगला प्रश्न पूछा जा सकता है साथियों कि विश्व में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है। ठीक, एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि महाद्वीपों की संख्या कितनी है, तो सात है। सबसे पहले हम सातों के सातों महाद्वीपों को समझ लेते हैं कि सात महाद्वीप कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों एशिया महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप और उत्तर अमेरिका महाद्वीप, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप और अंटार्कटिका महाद्वीप और यूरोप महाद्वीप और ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। तो दोस्तों ये हो गए सात महाद्वीप। एक बार फिर से जान लेते हैं, एशिया महाद्वीप दोस्तों सबसे बड़ा महाद्वीप है और दूसरे नंबर का दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप है, तीसरे नंबर का दोस्तों उत्तर अमेरिका और चौथे नंबर पर दोस्तों दक्षिण अमेरिका और पाँचवें नंबर पर दोस्तों अंटार्कटिका और छठे नंबर पर दोस्तों यूरोप और सातवें नंबर पर ऑस्ट्रेलिया है। ठीक है, ये हमने सात महाद्वीपों को जान लिए। तो अगर आपको यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे तो आपको दोस्तों दो बातें क्लियर हो गई कि विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, एशिया महाद्वीप, और सबसे छोटा कौन सा है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। बहुत बार यहीं से प्रश्न पूछे गए हैं। ठीक, अब आगे समझते हैं दोस्तों कि आगे यहीं से किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों अगला प्रश्न पूछा जा सकता है कि विश्व का ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिससे कर्क रेखा और विषुवत रेखा और मकर रेखा तीनों रेखाएं होकर गुजरती है। तो दोस्तों अगर हम बात करते हैं ऐसा कौन सा महाद्वीप है, तो दोस्तों विश्व का ऐसा एकमात्र महाद्वीप अफ्रीका महाद्वीप है जिससे कर्क रेखा और भूमध्य रेखा और मकर रेखा तीनों रेखाएं होकर गुजरती है। तो दोस्तों जो ये बीच वाली रेखा है, इस रेखा को कौन-कौन से नाम से जाना जाता है, जीरो डिग्री अक्षांश के नाम से भी जाना जाता है और भूमध्य रेखा के नाम से भी जाना जाता है और विषुवत रेखा के नाम से भी जाना जाता है और इक्वेटर के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो विश्व का एकमात्र ऐसा महाद्वीप अफ्रीका महाद्वीप है जिससे ये तीनों रेखाएं होकर गुजरती है। और जो दोस्तों ग्लोब पर ये अक्षांश और देशांतर रेखाएं होती है, ये वास्तविक रेखाएं नहीं होती है, ये काल्पनिक रेखाएं होती है। ठीक है, और अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ से किस प्रकार से पूछा जा सकता है, अगला प्रश्न पूछा जाता है कि एशिया और यूरोप को कौन सा पर्वत अलग करता है। तो दोस्तों जो यहाँ पर ये यूराल पर्वत है, ये एशिया और यूरोप को क्या करता है, अलग करता है। और अगला जो दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है, ये बहुत बहुत बार दोस्तों पेपरों में प्रश्न पूछा गया है कि उत्तर अमेरिका और दक्षिण अमेरिका के बीच कौन सी स्थल संधि है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर हम उत्तर अमेरिका को देख पा रहे हैं और यहाँ पर दक्षिण अमेरिका, इसके बीच जो दोस्तों ये संकरे भाग से यहाँ से ये दोनों महाद्वीप जुड़े हैं, इस संकरे भाग या इस स्थल संधि का नाम क्या है, तो दोस्तों इस स्थल संधि का नाम हो जाएगा पनामा पनामा स्थल संधि। बहुत बार दोस्तों ये प्रश्न पेपरों में पूछा गया है कि उत्तर अमेरिका और दक्षिण अमेरिका के बीच जो जल जल नहीं दोस्तों स्थल संधि है, उस स्थल संधि का नाम क्या है? तो दोस्तों पनामा स्थल संधि है, ठीक है। तो आइए समझते हैं दोस्तों कि महासागरों से किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो पहला प्रश्न पूछा जा सकता है कि महासागरों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों महासागरों की संख्या कितनी है? पाँच है। अब हम जानने वाले हैं कि पांच कौन कौन से महासागर है, ठीक है। आइए समझते हैं। तो दोस्तों विश्व का जो सबसे बड़ा महासागर है वो कौन सा हो जाएगा? प्रशांत महासागर, ठीक है। ये भी दोस्तों पूरा प्रशांत है और ये वाला भी दोस्तों पूरा के पूरा क्या है? प्रशांत है, ठीक है। तो दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर। और अगर दोस्तों हम बात करते हैं सेकंड नंबर की, तो दोस्तों सेकंड नंबर पे आ जाएगा अटलांटिक महासागर। इसका दोस्तों विश्व का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा दूसरा महासागर है, दो होगी। और तीसरे नंबर पर हो जाएगा दोस्तों हिंद महासागर, तीन हो गए। और चौथे नंबर का जो दोस्तों महासागर है वो हो जाएगा दक्षिण महासागर, ये वाला चार महासागर होगी। और पांचवें नंबर का जो दोस्तों महासागर है या सबसे छोटा महासागर है वो कौन सा हो जाएगा दोस्तों? आर्कटिक महासागर, पांच महासागर होगी, ठीक। अब इनके अलावा यहाँ से किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं? एक तो सबसे बड़ा महासागर पूछा जा सकता है तो प्रशांत महासागर, और एक सबसे छोटा महासागर पूछा जा सकता है तो दोस्तों आर्कटिक महासागर, ठीक। और अगला प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि व्यापार की दृष्टि से विश्व का सबसे व्यस्त महासागर कौन सा है? तो दोस्तों जो अटलांटिक या अंध महासागर है, व्यापार की दृष्टि से दोस्तों ये विश्व का सबसे व्यस्त महासागर है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे की ओर। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि और महासागरों से किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो दोस्तों एक प्रश्न पूछा जाता है कि दक्षिणी गोलार्ध में, तो दोस्तों ये इसके नीचे वाला जो ये गोलार्ध है ये कौन सा है दोस्तों? दक्षिणी गोलार्ध है। ये पूरा के पूरा नीचे दोस्तों क्या है? दक्षिणी गोलार्ध है। तो यहाँ से दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सा महासागर साठ डिग्री, ये वाला साठ डिग्री दक्षिणी गोलार्ध तक फैला है। तो दोस्तों हम यहाँ बात करें तो ये जीरो डिग्री अक्षांश हो जाएगा और इसके बाद ये वाली जो दोस्तों मकर रेखा है ये साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश हो जाएगा दक्षिणी गोलार्ध में, और इसी प्रकार से ये पैंतालीस और ये साठ। तो दोस्तों साठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक कौन सा महासागर फैला है? तो दोस्तों ये कौन सा महासागर हो जाएगा? दक्षिण महासागर हो जाएगा, ठीक है।
और अगला प्रश्न यहाँ से दोस्तों किस प्रकार से पूछा जाता है महासागरों से, तो दोस्तों एक बहुत फेमस प्रश्न है और ये यूटेट और सीटेट परीक्षा में बहुत बार पूछा गया प्रश्न है। तो दोस्तों कौन सा है? अगला प्रश्न है कि बेरिंग जलसंधि कौन से दो महासागरों के बीच है? तो दोस्तों अगर हम बात करते हैं बेरिंग जलसंधि दो कौन से महासागरों के बीच है, तो दोस्तों आर्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर के बीच दोस्तों क्या है, बेरिंग जलसंधि है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। तो दोस्तों एक ये वाला प्रश्न हो गया, पनामा स्थल संधि और बेरिंग जल संधि। दोस्तों ये स्थल संधि है और ये जल संधि है। बहुत बहुत फेमस प्रश्न है दोस्तों और बहुत बार परीक्षाओं में पूछे भी गए हैं। ठीक है, पनामा स्थल संधि और बेरिंग जल संधि। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। आगे है दोस्तों समुद्री जल का तल सभी जगह समान रहता है। जो दोस्तों समुद्र का तल है वो सभी जगह क्या रहता है दोस्तों, समान रहता है। आगे है दोस्तों स्थल की ऊंचाई को समुद्र तल से मापा जाता है। ठीक है, मान लो दोस्तों ये समुद्र तल है और हमें किसी स्थल की क्या नापनी है दोस्तों, ऊंचाई नापनी है। तो दोस्तों इसको हम कहाँ से नापेंगे, समुद्र के तल से नापेंगे। ठीक है, जिसे समुद्र तल पर शून्य मापा जाता है। तो दोस्तों जैसे हम समुद्र तल से ये ऊंचाई नाप रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों तल पर क्या माना जाएगा, इसे शून्य माना जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। आगे है दोस्तों विश्व का सबसे ऊंचा शिखर माउंट एवरेस्ट है। तो दोस्तों ये भी बहुत बार प्रश्न पूछा गया कि विश्व का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है, माउंट एवरेस्ट है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। समुद्र तल से 8848 मीटर ऊंचा है। तो दोस्तों माउंट एवरेस्ट की जो ऊंचाई है वो कितनी है दोस्तों, 8848 मीटर है। विश्व का सबसे गहरा भाग प्रशांत महासागर का मेरियान गर्त है। ठीक है दोस्तों, ये भी बहुत बार प्रश्न पूछा गया है कि विश्व का सबसे गहरा भाग कौन से महासागर में है, तो दोस्तों प्रशांत महासागर में है। और कौन सा भाग है, अगर दोस्तों हम भाग की बात करते हैं तो मेरियान गर्त है। ठीक है, और मेरियान गर्त की जो दोस्तों गहराई है वो कितना है, 11022 मीटर है। दोस्तों यहाँ से बहुत बार परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं। एक तो पूछा जाएगा कि विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, माउंट एवरेस्ट है। अगला प्रश्न पूछा जा सकता है कि माउंट एवरेस्ट की जो दोस्तों ऊंचाई है वो कितनी है, 8848 मीटर है। ठीक है, और हो सकता है दोस्तों कहीं कहीं नई किताबों पर कितना हो, 8850 मीटर है। तो अगर दोस्तों ये ऑप्शन में दिया हो तो यही दोस्तों सबसे करेक्ट आंसर हो जाएगा 8850 मीटर। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। अब दोस्तों यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है कि विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन सा है, तो दोस्तों विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन सा है, प्रशांत महासागर। और यही प्रशांत महासागर दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा महासागर भी है। यहीं से दो प्रश्न बन जाएंगे कि विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन सा है, प्रशांत महासागर। और विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, वो भी प्रशांत महासागर है। और प्रशांत महासागर का जो दोस्तों सबसे गहरा भाग है वो कौन सा है, मेरियान गर्त है। और मेरियान गर्त की जो दोस्तों गहराई है वो है 11022 मीटर है। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर।
अब दोस्तों हम महाद्वीपों को समझने वाले हैं कि महाद्वीपों से किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। पृथ्वी पर सात महाद्वीप है। तो दोस्तों प्रश्न पूछा जा सकता है कि पृथ्वी पर कितने महाद्वीप हैं? सात महाद्वीप हैं। इनको दोस्तों थोड़ा बहुत हमने चित्र में पहले भी समझ लिया। तो दोस्तों एक बार हम देख लेते हैं कि घटते क्रम में महाद्वीपों को कि कौन सा महाद्वीप सबसे बड़ा है और उसके बाद कौन सा है और उसके बाद किसका नंबर आता है, ठीक। तो दोस्तों आइए समझते हैं महाद्वीपों को उनके घटते हुए आकार में। तो दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया महाद्वीप। नंबर एक पर कौन सा है दोस्तों? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो दोस्तों एशिया महाद्वीप है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भी दोस्तों सबसे बड़ा विश्व का महाद्वीप एशिया महाद्वीप है और जनसंख्या की दृष्टि से भी दोस्तों विश्व का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला एशिया महाद्वीप है, ठीक। और दूसरे नंबर पर दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? अफ्रीका महाद्वीप है। और तीसरे पे दोस्तों उत्तर अमेरिका और चौथे पे दक्षिण अमेरिका और पांचवें पे दोस्तों अंटार्कटिका और छठे नंबर पर दोस्तों यूरोप है और सातवें में दोस्तों कौन है? ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है। ये हमने दोस्तों महाद्वीपों को उनके घटते हुए आकार में समझ लिया, ठीक। बढ़ते हैं आगे की ओर। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक बार फिर से समझ लेते हैं कि यहाँ से किस प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप, ठीक। एक प्रश्न और अगला पूछा जा सकता है कि विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, ठीक। अगला प्रश्न पूछा जा सकता है कि विश्व का एकमात्र ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिससे कर्क रेखा और भूमध्य रेखा और मकर रेखा तीनों रेखाएं होकर गुजरती है? तो दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप, ठीक। बढ़ते हैं आगे की ओर। और कभी-कभी दोस्तों अंटार्कटिका महाद्वीप से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। कैसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि विश्व का एकमात्र ऐसा कौन सा महाद्वीप है जहां पर कोई भी वहां का स्थायी निवासी नहीं है? तो दोस्तों विश्व का एकमात्र महाद्वीप कौन सा है? अंटार्कटिका महाद्वीप है। यहाँ का कोई भी स्थायी निवासी नहीं है, क्योंकि दोस्तों इस महाद्वीप पर साल भर में बर्फ की ये मोटी चादर से ढका रहता है, इसलिए यहाँ का कोई भी स्थायी निवासी नहीं है। बढ़ते हैं आगे की ओर। अब दोस्तों हम सातों के सातों महाद्वीपों को थोड़ा सा समझ लेते हैं कि उनसे किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं और किस प्रकार से पूछे भी गए हैं, ठीक है। तो दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया महाद्वीप है, ठीक है। और पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के एक तिहाई भाग में फैला है। यह महाद्वीप पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। तो दोस्तों अगर प्रश्न पूछा जाए कि जो एशिया महाद्वीप है वो कहाँ है दोस्तों? पूर्वी गोलार्ध में। पूर्वी गोलार्ध का मतलब हो जाएगा दोस्तों ये पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, ठीक। और साथ में हम ये भी कह सकते हैं कि उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा? एशिया महाद्वीप हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। दोस्तों एशिया के पश्चिम में यूराल पर्वत है। तो दोस्तों एशिया के पश्चिम में क्या है? यहाँ पर है यूराल पर्वत है। आगे है दोस्तों जो इसे यूरोप से अलग करता है। तो दोस्तों यूराल पर्वत क्या करता है? एशिया और यूरोप को अलग करने का काम करता है, ठीक है। आगे है यूरोप एवं एशिया के संयुक्त भाग को यूरेशिया कहा जाता है। तो दोस्तों बहुत बार ये भी प्रश्न पूछा जाता है या पूछा गया है कि यूरोप और एशिया के संयुक्त भाग को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों यूरेशिया के नाम से जाना जाता है। बढ़ते हैं आगे की ओर। अब दोस्तों हम यूरोप महाद्वीप के बारे में समझने वाले हैं। एशिया के पश्चिम में स्थित है। तो दोस्तों यूरोप महाद्वीप कहाँ है? एशिया के, मान लो कि ये एशिया महाद्वीप है और एशिया महाद्वीप के दोस्तों पश्चिम में क्या है? यूरोप महाद्वीप है, ठीक है। आर्कटिक वृत्त इससे होकर गुजरती है। तो दोस्तों जो आर्कटिक वृत्त है वो इससे होकर गुजरती है। आर्कटिक जो दोस्तों रेखा है, ठीक है, साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी गोलार्ध में, ठीक है। दोस्तों ये रेखा किससे होकर गुजरती है? यूरोप महाद्वीप से होकर गुजरती है। बढ़ते हैं आगे की ओर। यह तीन तरफ से जल से घिरा है। तो दोस्तों जो यूरोप महाद्वीप है, यूरोप महाद्वीप तीन तरफ से किससे घिरा है? जल से घिरा है। और इधर दोस्तों क्या हो जाएगा? एशिया हो जाएगा, ठीक है। इधर तीनों तरफ क्या है? जल है। और इधर दोस्तों पूरब में क्या है? एशिया महाद्वीप है। बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर। अब दोस्तों हम अफ्रीका महाद्वीप को समझने वाले हैं कि अफ्रीका महाद्वीप से किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। आइए समझते हैं। एशिया के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? अफ्रीका महाद्वीप, ठीक। बढ़ते हैं आगे की ओर। अफ्रीका एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिससे कर्क रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा तीनों रेखाएं होकर गुजरती है। बिल्कुल सही बात है, इसको हमने मैप में समझ भी लिया था। आगे दोस्तों, सहारा का रेगिस्तान विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है जो कि इस महाद्वीप में स्थित है। तो दोस्तों प्रश्न बहुत बार ये भी पूछा गया है कि जो सहारा का रेगिस्तान है वो कौन से महाद्वीप में है? तो दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप में। बढ़ते हैं आगे की ओर। विश्व की सबसे लंबी नील नदी अफ्रीका महाद्वीप से होकर गुजरती है। तो दोस्तों बहुत बार ये भी प्रश्न पूछा गया है कि जो विश्व की सबसे लंबी नदी है, ठीक है, अगर दोस्तों हम लंबी की बात करें तो कौन सी है? नील नदी है। और दोस्तों अगर हम बड़ी की बात करें या चौड़ी की बात करें तो दोस्तों वो कौन सी है? अमेजन नदी है, ठीक है। लंबे में दोस्तों कौन है? नील नदी है। और अगर हम बात करें कि बड़ी नदी कौन सी है तो दोस्तों अमेजन नदी है। और वो कहाँ है दोस्तों? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित है, ठीक है। बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक बार जान लेते हैं कि यहाँ से किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे। एक तो दोस्तों यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है कि ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिससे कर्क रेखा और भूमध्य रेखा और मकर रेखा तीनों रेखाएं होकर गुजरती है, अफ्रीका महाद्वीप है, ठीक। और सहारा का रेगिस्तान कौन से महाद्वीप में है? तो दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप में है। और विश्व की सबसे लंबी नदी कौन से महाद्वीप में है? तो दोस्तों वो भी अफ्रीका महाद्वीप में है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे की ओर। अब दोस्तों हम उत्तर अमेरिका महाद्वीप से समझने वाले हैं कि इससे किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। यहाँ से दोस्तों एक ही प्रश्न पूछा जाता है और बार-बार पूछा जाता है। कौन सा प्रश्न? उत्तर अमेरिका महाद्वीप दक्षिण अमेरिका महाद्वीप से एक संकरे स्थल से जुड़ा है जिसे पनामा स्थल संधि कहते हैं। तो दोस्तों स्थल संधि किसे कहते हैं? जब एक स्थल से दूसरा स्थल जुड़ा हो, ठीक है। इसे ही दोस्तों क्या कहते हैं, स्थल संधि कहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों प्रश्न पूछा जाएगा कि पनामा स्थल संधि कौन से दो महाद्वीपों के बीच है, तो उत्तर अमेरिका और दक्षिण अमेरिका महाद्वीपों के बीच दोस्तों कौन सी स्थल संधि है, पनामा स्थल संधि। तो दोस्तों ये हो जाएगा उत्तर अमेरिका और ये वाला हो जाएगा दक्षिण अमेरिका, इनके बीच जो दोस्तों ये वाली संधि है, इस स्थल संधि का नाम ही दोस्तों क्या है, पनामा स्थल संधि है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे की ओर। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक प्रश्न यहाँ से भारत और श्रीलंका से भी पूछा जाता है कि भारत और श्रीलंका के बीच कौन सी जल संधि है। यहाँ पर दोस्तों अभी हमने क्या समझा, स्थल संधि, जब स्थल से स्थल जुड़ते हैं, संधि का मतलब ही दोस्तों क्या होता है, जोड़ना होता है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है कि भारत और श्रीलंका, तो दोस्तों ये भारत का दक्षिणतम भाग हो जाएगा, ठीक है, और ये यहीं पर हो जाएगा दोस्तों इस प्रकार से श्रीलंका। तो भारत और श्रीलंका दोस्तों स्थल से स्थल नहीं जुड़े हैं, यहाँ पर बीच में क्या है दोस्तों, जल है, ठीक है। अब जो दोस्तों भारत और श्रीलंका को ये जल संधि जोड़ने का काम कर रही है, इस जल संधि का नाम क्या है, यहाँ से दोस्तों बहुत बार पेपरों में प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। अगर दोस्तों हम बात करें भारत और श्रीलंका के बीच जो जल संधि है, उस जल संधि का नाम है दोस्तों पाक जल संधि, ठीक। कभी-कभी दोस्तों हम पाक का मतलब सीधा-सीधा पाकिस्तान समझ लेते हैं और हम ऑप्शन में पाकिस्तान सही उत्तर लगा के आते हैं, जबकि पाकिस्तान के बीच और भारत के बीच तो दोस्तों जल है ही नहीं, ठीक है। भारत और पाकिस्तान दोस्तों किससे जुड़े हैं, स्थल संधि के द्वारा जुड़े हैं, ठीक है। ये दोस्तों स्थल संधि हो जाएगी या स्थल से स्थल, ये भारत है और इधर दोस्तों पाकिस्तान है, ठीक है। जल तो इनके बीच है ही नहीं, तो जल संधि से कहाँ से जुड़ेंगे। पाक जल संधि कौन से देशों के बीच है दोस्तों, भारत और श्रीलंका के बीच है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे की ओर। अब दोस्तों हम दक्षिण अमेरिका महाद्वीप को समझने वाले हैं कि यहाँ से किस किस प्रकार से पेपरों में प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। आइए समझते हैं। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के पूरब में महासागर और पश्चिम में प्रशांत महासागर है। तो दोस्तों बिल्कुल जो ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है, इसके पूरब में दोस्तों कौन सा हमें दिख रहा है कि अटलांटिक महासागर है, और पश्चिम में दोस्तों कौन सा दिख रहा है हमें, प्रशांत महासागर है, बिल्कुल सही बात है। और आगे है दोस्तों विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज इसके उत्तर से दक्षिण में है। तो दोस्तों ये विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, यहाँ से भी दोस्तों बहुत बार प्रश्न पूछा गया है कि विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है, तो दोस्तों एंडीज है। और एंडीज ये कौन से महाद्वीप में है? तो दोस्तों दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में। ये वाला प्रश्न भी क्लियर हो गया, ठीक है। और आगे है दोस्तों कि दक्षिण अमेरिका में विश्व की सबसे बड़ी नदी, ठीक है। तो दोस्तों एक प्रश्न पूछा जाता है कि विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? अमेजन नदी है। और ये अमेजन नदी दोस्तों कौन से महाद्वीप में है? तो दोस्तों दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है, ठीक है। आइए समझते हैं अमेजन नदी को भी। दोस्तों ये वाली हो जाएगी अमेजन नदी। तो दोस्तों विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन से महाद्वीप में है? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है। और विश्व की सबसे लंबी लंबी दोस्तों कौन से में है? अफ्रीका महाद्वीप में, ठीक है। दो प्रश्न यहीं से पूछे जाते हैं और हमें कंफ्यूज नहीं होना है। अगर बड़ी पूछी जाए तो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है और अगर लंबी पूछी जाए तो दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप में है, ठीक है। और अगर दोस्तों विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला पूछी जाए वो भी दोस्तों कौन से महाद्वीप में है? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे की ओर। अब दोस्तों हम ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से समझने वाले हैं कि यहाँ से किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। एक प्रश्न तो यही पूछा गया है, बहुत बार पूछा गया है कि विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है, तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। ये मैप में हम देख भी पा रहे हैं, ठीक है। और आगे है दोस्तों यह पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में। तो दोस्तों ये जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है ये पूरी तरीके से कहाँ है दोस्तों? दक्षिणी गोलार्ध में है। तो दोस्तों ये कौन सी रेखा है? भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा। विषुवत रेखा से ऊपर वाले भाग को दोस्तों उत्तरी गोलार्ध कहते हैं और नीचे वाले भाग को दोस्तों दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। तो हम देख पा रहे हैं मैप में कि जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है वो पूरी तरीके से कहाँ है? तो दोस्तों दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, बिल्कुल है। आगे है दोस्तों यह चारों तरफ से महासागरों तथा समुद्र से घिरा है। बिल्कुल दोस्तों हम देख पा रहे हैं कि जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है ये कहाँ कौन कौन से महासागरों से घिरा है? तो दोस्तों प्रशांत महासागर और ये नीचे वाला हो जाएगा दोस्तों दक्षिण महासागर और ये हिंद महासागरों से घिरा हुआ है, ठीक है। और आगे है दोस्तों इसे द्वीपीय, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि द्वीपीय महाद्वीप किसे कहा जाता है। तो दोस्तों इसे ही ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को ही द्वीपीय महाद्वीप भी कहा जाता है। द्वीपीय महाद्वीप क्यों कहते हैं? क्योंकि दोस्तों ये चारों तरफ से जल से घिरा हुआ है और ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा महाद्वीप भी है, इसलिए इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहा जाता है। अब दोस्तों हम अंटार्कटिका महाद्वीप से समझने वाले हैं कि यहाँ से किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं और किस प्रकार से पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में, ठीक है। तो दोस्तों दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। तो दोस्तों अंटार्कटिका जो महाद्वीप है ये कहाँ है? दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। और आगे है दक्षिणी ध्रुव इस महाद्वीप के मध्य में स्थित है। तो दोस्तों ये हो गया ग्लोब, और ग्लोब पर जो दोस्तों अंटार्कटिका महाद्वीप है वो ये वाला है, ठीक है, और ये वाला हो जाएगा दोस्तों दक्षिणी ध्रुव और ये उत्तरी ध्रुव। तो दोस्तों जो अंटार्कटिका महाद्वीप है ये दक्षिणी ध्रुव के ठीक क्या है, मध्य में स्थित है, बिल्कुल सही बात है। और आगे है, यह महाद्वीप हमेशा मोटी बर्फ की परतों से ढका रहता है। तो दोस्तों जो अंटार्कटिका महाद्वीप है ये हमेशा बर्फ की मोटी परत से ढका रहता है, ठीक है। आगे है दोस्तों, इस महाद्वीप पर किसी भी प्रकार का स्थायी मानव निवास नहीं करता है, ठीक है। क्यों स्थायी मानव निवास नहीं करता है? क्योंकि दोस्तों ये महाद्वीप पूरे वर्ष भर बर्फ की मोटी चादर से ढका रहता है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे की ओर। इस महाद्वीप पर उनतीस देशों के सत्तर शोध केंद्र स्थित है। तो दोस्तों इस महाद्वीप पर उनतीस देशों के क्या है, सत्तर शोध केंद्र स्थित है। हर देश दोस्तों यहाँ पर क्या करता है, जो नए नए शोध करने होते हैं तो दोस्तों वो इसी महाद्वीप पर करते हैं, ठीक है। आगे है दोस्तों, अंटार्कटिका महाद्वीप पर भारत के शोध केंद्रों के नाम मैत्री और भारती है। तो दोस्तों भारत के अंटार्कटिका महाद्वीप पर तीन शोध केंद्र थे, ठीक है। तीन शोध केंद्रों में से दोस्तों जो अभी वर्तमान समय में सक्रिय हैं वो कौन कौन से हैं, मैत्री और भारती। ये तीन शोध केंद्रों में से दोस्तों वर्तमान में सक्रिय शोध केंद्र है, ठीक है। और अगला प्रश्न पूछा जा सकता है दोस्तों कि भारत का ऐसा कौन सा शोध केंद्र है अंटार्कटिका महाद्वीप में जो वर्तमान समय में क्या हो गया है, पूरी तरीके से डूब गया है। तो दोस्तों ऐसा कौन सा है, दक्षिण गंगोत्री भारत का अंटार्कटिका महाद्वीप पर ऐसा शोध केंद्र है जो पूरी तरीके से क्या हो गया दोस्तों, डूब गया है। और सक्रिय कौन कौन से हैं दोस्तों, मैत्री और भारती। भारत के अंटार्कटिका महाद्वीप पर दो सक्रिय शोध केंद्र है, ठीक है। बढ़ते हैं दोस्तों आगे की। अब दोस्तों हम जलमंडल से समझने वाले हैं कि जलमंडल से किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है, क्यों कहा जाता है? क्योंकि दोस्तों पृथ्वी का इकहत्तर भाग या इकहत्तर परसेंट भाग जल तथा उनतीस परसेंट भाग स्थल है। तो दोस्तों पृथ्वी पर इकहत्तर परसेंट जल है, ठीक है। और जब दोस्तों इसको हम आकाश से देखते हैं तो ये नीला दिखाई देता है, क्योंकि दोस्तों जल कैसे दिखाई देता है, नीला दिखाई देता है। तो इकहत्तर परसेंट जल की अधिकता होने के कारण जब इसे हम आकाश से देखते हैं तो ये कैसे दिखाई देता है, नीला दिखाई देता है, ठीक। आगे है दोस्तों, पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का सत्तानवे से अधिक भाग महासागरों में पाया जाता है। तो दोस्तों जो पृथ्वी पर कितना सौ परसेंट जल है, सौ में से दोस्तों सत्तानवे परसेंट जल कहाँ पाया जाता है, महासागरों में पाया जाता है। और वो इतना खारा होता है कि मानव के उपयोग में नहीं आ सकता। तो दोस्तों हमारी पृथ्वी पर कितना इकहत्तर परसेंट जल है। इकहत्तर परसेंट में से दोस्तों अगर हम बात करते हैं सत्तानवे परसेंट जल कैसा है दोस्तों, जो पीने योग्य नहीं है। इस पृथ्वी पर दोस्तों सिर्फ तीन परसेंट ही जल ऐसा है जो पीने योग्य है।
ठीक है, पृथ्वी पर केवल तीन परसेंट जल पीने योग्य है। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर। अब दोस्तों हम महासागर को समझने वाले हैं कि महासागर से किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। दोस्तों ये तो हम पहले जान ही चुके हैं कि महासागरों की संख्या कितनी है, पाँच है। कौन कौन से? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर और दक्षिण महासागर और आर्कटिक महासागर। इतना तो दोस्तों हमने पहले भी समझ लिया था कि विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, प्रशांत महासागर। सबसे छोटा महासागर कौन सा है, आर्कटिक महासागर। इतना समझ लिया था। ठीक है, अब इसके अलावा और किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं? तो दोस्तों एक प्रश्न पूछा जाता है कि जो महासागरीय जल है वो हमेशा स्थिर रहता है या गतिशील रहता है। तो दोस्तों अगर हम बात करें कि महासागरीय जल हमेशा कैसे रहता है दोस्तों, गतिशील रहता है। ठीक है, अगला है दोस्तों महासागरीय जल की प्रमुख तीन गतियाँ। हो सकता है दोस्तों प्रश्न पूछे जाए कि महासागरीय जल की प्रमुख तीन गतियां कौन-कौन सी है या महासागरीय जल कितने प्रकार की गतियां करता है। तो तीन प्रकार की गतियां करता है। कौन-कौन से तीन प्रकार है? तरंग, ज्वार भाटा और महासागरीय धाराएं। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर। ये हमने समझ ही लिया था। तो दोस्तों महासागर से एक प्रश्न और भी पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम से पड़ा है। तो दोस्तों ऐसा एकमात्र महासागर कौन सा है दोस्तों, हिंद महासागर है। इसका नाम दोस्तों हमारे देश के नाम से पड़ा है। ठीक है, और अगर दोस्तों हम बात करें मैप में ये कहाँ पर है हिंद महासागर, तो दोस्तों ये वाला है। और आगे दोस्तों एक प्रश्न और भी पूछा जाता है कि त्रिभुज के आकार का कौन सा महासागर है? दोस्तों हिंद महासागर है। ठीक है, हिंद महासागर से दो प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। एक तो दोस्तों ये हमारे देश के दक्षिण में स्थित है, ठीक, और अगला इसका नाम हमारे देश के नाम से पड़ा है, और अगला है दोस्तों ये त्रिभुज के आकार का है। तो यहाँ से तीन प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। अब दोस्तों हम प्रशांत महासागर को समझने वाले हैं कि यहाँ से किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। ठीक है, प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है, बिल्कुल सही बात है, ये हमने समझ भी लिया है। पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मेरियान गर्त। तो दोस्तों जो प्रशांत महासागर है यही विश्व का सबसे गहरा महासागर भी है, और इसमें कौन सा सबसे भाग सबसे गहरा है? तो दोस्तों मेरियान गर्त। यहाँ पर दोस्तों क्या होना था, मेरियान गर्त विश्व का सबसे गहरा भाग है, और कहाँ है? तो प्रशांत महासागर में। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। प्रशांत महासागर लगभग वृत्ताकार है। तो दोस्तों जो प्रशांत महासागर है वो लगभग कैसा है? वृत्ताकार है। एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तर एवं दक्षिण अमेरिका के चारों ओर स्थित है। बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर।
अब दोस्तों हम समझने वाले हैं कि अटलांटिक महासागर से किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, तो दोस्तों विश्व का सबसे दूसरा बड़ा महासागर है, यह अंग्रेजी के एस अक्षर के आकार का है। तो दोस्तों बहुत बार ये प्रश्न पूछा गया है कि ऐसा कौन सा महासागर है जो अंग्रेजी के एस अक्षर के आकार, ठीक है, तो दोस्तों इसको हम थोड़ा सा चित्र में देख लेते हैं कि ये किस प्रकार से अंग्रेजी के एस अक्षर का आकार का बना हुआ है। तो ये वाला हो जाएगा दोस्तों चित्र, और ये अटलांटिक महासागर हम दोस्तों देख पा रहे हैं कि ये अंग्रेजी के एस अक्षर के आकार का बना हुआ है। और अटलांटिक महासागर का ही दोस्तों दूसरा नाम क्या है, अंध महासागर भी है। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर। और ये विश्व का सबसे व्यस्त महासागर भी है। आगे दोस्तों इसके पश्चिम किनारे पर उत्तर एवं दक्षिण अमेरिका तथा पूर्वी किनारे पर यूरोप एवं अफ्रीका महाद्वीप है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। अटलांटिक महासागर की तटरेखा बहुत तंतुरित है। आगे है दोस्तों यह अनियमित एवं तंतुरित तटरेखा प्राकृतिक पोताश्रय एवं दोस्तों यहाँ पर क्या होना था, बंदरगाहों के लिए आदर्श स्थिति है। ठीक है, आगे है व्यापार की दृष्टि से यह सबसे व्यस्त महासागर है। तो दोस्तों बहुत बार ये प्रश्न पूछा गया है कि व्यापार की दृष्टि से विश्व का सबसे व्यस्त महासागर कौन सा है। तो दोस्तों कौन सा महासागर हो जाएगा, अंध महासागर या अटलांटिक महासागर, जो अंग्रेजी के एस अक्षर के आकार का है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। अब दोस्तों हम हिंद महासागर को समझने वाले हैं कि यहाँ से किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। हिंद महासागर ही एक ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम यानी भारत के नाम से रखा गया है। यह महासागर लगभग त्रिभुजाकार है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। इसको हमने मैप में समझ लिया था। आगे है दोस्तों इसके उत्तर में एशिया, पश्चिम में अफ्रीका तथा पूरब में ऑस्ट्रेलिया स्थित है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। दोस्तों दक्षिण महासागर, अब हम समझने वाले हैं कि दक्षिण महासागर से किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, दक्षिण महासागर अंटार्कटिक महाद्वीप को चारों ओर से घेरता है। तो दोस्तों जो दक्षिण महासागर है ये अंटार्कटिक महाद्वीप को क्या करता है, चारों ओर से घेरता है। तो दोस्तों आइए समझ लेते हैं। ये हो जाएगा दोस्तों ग्लोब, और ग्लोब पर ये हो जाएगा दोस्तों अंटार्कटिक महाद्वीप। ये क्या हो जाएगा दोस्तों, अंटार्कटिक महाद्वीप। और अंटार्कटिक महाद्वीप को दोस्तों दक्षिण महासागर ये क्या करता है, चारों ओर से घेरता है। तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा, महासागर हो जाएगा और ये महाद्वीप हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर। आगे है दोस्तों यह अंटार्कटिक महाद्वीप से 60 डिग्री दक्षिण अक्षांश तक फैला है। तो दोस्तों ये वाला जो डिग्री हो जाएगा कितना, 60 डिग्री दक्षिण अक्षांश तक कौन सा महासागर फैला है दोस्तों? दक्षिण महासागर फैला है। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर। दोस्तों अब हम आर्कटिक महासागर से समझने वाले हैं कि यहाँ से किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, आइए समझते हैं। दोस्तों एक प्रश्न यहाँ से ये पूछा जाता है कि विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो दोस्तों आर्कटिक महासागर है। ठीक, आगे है दोस्तों आर्कटिक महासागर उत्तरी ध्रुव वृत्त पर स्थित है। तो दोस्तों ये हो जाएगा ग्लोब, और ग्लोब पर जो दोस्तों ये क्या है? उत्तरी ध्रुव और ये दक्षिणी ध्रुव। तो दोस्तों आर्कटिक महासागर यहाँ पर स्थित है, उत्तरी ध्रुव में स्थित है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे की ओर। और यह ध्रुव के चारों ओर फैला है। तो दोस्तों ये उत्तरी ध्रुव की क्या है? चारों ओर फैला है, बिल्कुल सही है। और यह प्रशांत महासागर से चिचले जल वाले एक संकरे भाग से जुड़ता है, जिसे बेरिंग जल संधि के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों ये जहाँ से किससे जुड़ता है? प्रशांत महासागर से जुड़ता है। तो ये चिचले पानी से जुड़ता है। ठीक है, मतलब जिसकी गहराई कम है वहाँ ये एक दूसरे से मिलते हैं और उसे ही दोस्तों क्या कहते हैं? बेरिंग जल संधि कहते हैं। जहाँ दो जलराशियाँ एक दूसरे से जुड़ती है उसे क्या कहते हैं? जल संधि। ठीक है, आर्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर के बीच जो दोस्तों जलसंधि है उस जलसंधि का नाम क्या है? इन जलसंधियों का नाम हो जाएगा दोस्तों बेरिंग जलसंधि। बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर। अब दोस्तों हम वायुमंडल को समझने वाले हैं कि वायुमंडल से किस किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। हमारी पृथ्वी चारों ओर से गैसों की एक परत से घिरी हुई है जिसे वायुमंडल कहा जाता है। बिल्कुल सही बात है। यह हमें ऐसी वायु प्रदान करती है जिससे हम सांस लेते हैं। तो दोस्तों जो वायुमंडल है, वायुमंडल हमें ऐसी गैस प्रदान करता है जिससे हम क्या करते हैं? सांस लेते हैं। यह वायुमंडल हम लोगों को सूर्य की हानिकारक किरणों से बचाता है। बिल्कुल दोस्तों जो वायुमंडल की परतें हैं ये हमें क्या करता है? सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों से क्या करता है दोस्तों? हमारी सुरक्षा करता है। बिल्कुल सही है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे की ओर। वायुमंडल 1600 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला है। ठीक है, तो दोस्तों ये भी प्रश्न पूछा गया है कि वायुमंडल कितनी ऊंचाई तक फैला है? तो दोस्तों 1600 किलोमीटर ऊंचाई तक फैला है। वायुमंडल को उसके घटकों, तापमान तथा अन्य के आधार पर पांच परतों में बांटा गया। तो यहाँ से एक प्रश्न पूछा जाता है कि जो हमारा वायुमंडल है, हमारी पृथ्वी का जो दोस्तों वायुमंडल है उसको कितने परतों में बांटा गया है? तो दोस्तों पांच परतों में बांटा गया है। कौन कौन सी पांच परतें हैं? तो दोस्तों क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल। ये दोस्तों वायुमंडल की पांच परतें हो जाएंगी। और दोस्तों ये पांचों परतें पृथ्वी से बढ़ती हुई ऊंचाई के रूप में हो जाएगी। सबसे पहले दोस्तों पृथ्वी तल के सबसे नज़दीक कौन सी परत है? क्षोभ मंडल है। क्षोभ मंडल के बाद समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल है। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर। अब दोस्तों हम समझने वाले हैं कि वायुमंडल से आगे किस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है।
वायुमंडल में आयतन के अनुसार नाइट्रोजन 78%, ऑक्सीजन 21%, दूसरी गैसें जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, ऑर्गन इत्यादि 1% है। तो दोस्तों बहुत बार यहाँ से प्रश्न पूछा गया है कि जो हमारा वायुमंडल है, हमारे वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस है? तो दोस्तों कौन सी गैस है? तो दोस्तों नाइट्रोजन है। कितना परसेंट है? 78% है। उसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर पर कौन सी है? ऑक्सीजन है। और ऑक्सीजन को ही दोस्तों क्या कहा जाता है? प्राण वायु के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर। और बाकी अन्य गैसें कितनी हैं? मात्र 1% है। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर। ऑक्सीजन सांस लेने के लिए आवश्यक है। बिल्कुल दोस्तों, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है कि कौन सी गैस पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक है? तो दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड गैस पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक है। बढ़ते हैं आगे की ओर। जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं तापमान भी घटता है। तो दोस्तों जैसे जैसे हम समुद्री तल से ऊपर की ओर बढ़ेंगे वैसे वैसे दोस्तों तापमान भी घटता जाता है। ठीक है, और आगे है दोस्तों वायु उच्च दाब से निम्न दाब की ओर बहती है। ठीक है, और इसे ही क्या कहा जाता है दोस्तों? पवन कहा जाता है। ठीक है, समझ लेते हैं दोस्तों कि वायु किस प्रकार से उच्च दाब से निम्न दाब की ओर बहती है। मान लो दोस्तों यहाँ पर क्या है, बहुत ज़्यादा गर्मी है और गर्मी होने के कारण जो दोस्तों यहाँ की हवा है वो हल्की होकर ऊपर उठ जाएंगी। ठीक है, हल्की होकर क्या हो जाएंगी दोस्तों, ये वायु ऊपर उठ जाएंगी और यहाँ का जो दोस्तों स्थान है वो क्या हो जाएगा, बिल्कुल रिक्त हो जाएगा। ऐसे में दोस्तों जहाँ पर वायु दाब निम्न हो, यहाँ की जो दोस्तों वायु है ये क्या करेगी दोस्तों, इसका स्थान घेरने के लिए इस ओर बढ़ेंगी। तो यहाँ पर दोस्तों क्या है, जो वायु दाब है निम्न है और यहाँ पर क्या है, उच्च है। तो वायु दाब हमेशा निम्न दाब से उच्च दाब की ओर क्या होता है, गमन होता है। और इस गति को ही दोस्तों क्या कहते हैं, इस गतिशीलता को ही क्या कहा जाता है, पवन कहा जाता है। ठीक है, तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और साथ में एक कमेंट जरूर करें कि आपको ये क्लास कैसी लगी। और दोस्तों एक काम आपको और करना है कि इस क्लास को अपने उन सभी साथियों तक जरूर शेयर करें जिनका भी इस बार utet का पेपर है। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही। वीडियो में पूरा बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं जल्दी ही इस प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में।